हाय एवरीवन, सो आज हम लोग एक स्टॉक के ऊपर बात करने वाले हैं जिसपे सारे ट्रेडर्स और इन्वेस्टर्स को लगता है कि एलॉन मस्क का उस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर हाथ है। यस गाइस, मैं उस स्टॉक की बात कर रहा हूं जो गिरते मार्केट में तो छोड़िए, वो बढ़ते मार्केट में इतना नहीं बढ़ता, और उस स्टॉक ने फ्राइडे के सेशन पे पाँच परसेंट से ऊपर तक के रिटर्न दिए हैं एंड वो ऊपर जाके क्लोज करा है। हम लोग देख रहे हैं कि अगर आप लोग अभी ट्विटर हैंडल को ज़्यादा फॉलो करते होंगे या क्रिप्टो करेंसी को सबसे ज़्यादा फॉलो करते होंगे तो आप लोग देख रहे होंगे कि एलॉन मस्क जिस तरीके से ट्वीट करता है और अपने क्रिप्टोस को कंट्रोल करता है, अपने ट्वीट्स के थ्रू वो अपने स्टॉक्स या क्रिप्टोस को कंट्रोल कर रहा है, उसी तरीके से मुझे लगता है कि अब यहाँ पर इंडिया में नेशनल स्टॉक एक्सचेंज या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के अंदर ये स्टॉक भी वो कंट्रोल करने लग गया है। यस गाइस, ये अफवाह फैल रही है, यहाँ पर आप लोगों को मीम के थ्रू भी दिख रहा होगा। सो, मैं उस स्टॉक की बात कर रहा हूं जो हमें लगता था, हम लोग हमेशा सोचते थे, सारे इन्वेस्टर्स, मैं सारे इन्वेस्टर्स की बात कर रहा हूं, सारे इन्वेस्टर्स सोचते थे काश ये स्टॉक बढ़ जाए, काश ये स्टॉक बढ़ जाए। तो इवेंचुअली अब इस स्टॉक ने जो रिटर्न दिया है गिरती मार्केट के अंदर, I think there is a possibility कि ये स्टॉक बढ़ सकता है। सो, आज इस स्टॉक के ऊपर पूरी एनालिसिस करने वाले हैं। यस गाइस, आप लोग बार बार सोच रहे होंगे कौन से स्टॉक की मैं बात कर रहा हूं, तो मैं उस स्टॉक की बात कर रहा हूं जिस स्टॉक का नाम है ITC. यस गाइस, ITC की मैं बात कर रहा हूं। जिस तरीके से आप लोगों को पता है कि ITC तो बढ़ते मार्केट में ढंग से नहीं बढ़ पाता, फ्राइडे के सेशन में जब मार्केट गिरी है तो वो IT stock, ITC का स्टॉक पांच परसेंट ऊपर जाके क्लोज करा है। सो आई थिंक ये तो एक जादू ही है डेफिनेटली, यहाँ पर किसी का तो हाथ है ITC के स्टॉक के अंदर, तभी ये स्टॉक बढ़ा है। और सबसे बढ़िया तो एलॉन मस्क ही है जो एक बात से ही स्टॉक को ऊपर लेकर जा सकता है या क्रिप्टो को ऊपर लेकर जा सकता है। So I think hats off to Elon Musk. चलिए ज्यादा मजाक हो गई है, अब बात करते हैं कि कौन से इस, इस पर्टिकुलर स्टॉक पे किस तरीके से ट्रेड लेना है। क्या अब ये ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी या कोई स्विंग ट्रेड अगर हम मान के चलें या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के लिए या स्विंग ट्रेडिंग के लिए ये स्टॉक अच्छा है। यहाँ पर ट्रेडिंग के ऊपर, इंट्राडे के ऊपर पर्सपेक्टिव पे बात नहीं होगी, हम लोग स्विंग ट्रेडिंग एंड हम लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग पे ITC के ऊपर बात करने वाले हैं एंड चेक करते हैं किस तरीके से स्टॉक परफॉर्म कर सकता है। Okay, so let's move to our chart analysis and वहां पर जाके हम लोग मिलते हैं एंड उसके बाद आखिरी में हम लोग बात करेंगे। सो, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं ITC के चार्ट पैटर्न पे आ चुका हूँ एंड यहाँ चार्ट्स पे मैंने सबसे पहले जो टाइम फ्रेम का यूज करा है वो करा है वन मंथ का time frame. Yes guys, one month के टाइम फ्रेम को मैंने यूज करा है। अब यहाँ पे मैं वन मंथ की अगर मैं बात कर रहा हूँ सो मैं डेफिनेटली लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स की बात कर रहा हूँ। अब लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग जब आती है तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग पे देखिए मेरा जो पर्सपेक्टिव है, मैं पाँच साल दस साल की बात नहीं करता क्योंकि मैं इतना टाइम होल्ड नहीं करता, तो मैं किसी को सजेस्ट भी नहीं करूंगा, ठीक है। अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हो और अगर आप मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से चलना चाहते हैं सो मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग है एक से दो साल।
मैक्स टू मैक्स दो साल अगर आप एक स्टॉक को रख पाए उतना काफ़ी है। और अगर बीच में आप आप लोगों को अच्छा रिटर्न मिल रहा है सो आप डेफिनेटली अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, चाहे वो दो महीने में आ जाए चाहे वो एक दिन में आ जाए, ठीक है। हमें रिटर्न से मतलब होता है, हमें साल से मतलब नहीं होता, ठीक है। आई होप आप लोग समझ पा रहे होंगे। बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होती है कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग को वो लोग पाँच साल दस साल कह लेते हैं, बट आप लोगों के अपने माइंड में सेट करना है कि हमें रिटर्न पे इंटरेस्टेड है, हम लोग टाइम पे इंटरेस्टेड नहीं है। ओके, सो उसी तरीके से आप पैसा भी कमा पाएंगे एंड वेल्थ भी अच्छे तरीके से जनरेट कर पाएंगे। ओके, अब बात करते हैं, मैंने मंथली टाइम फ्रेम ओपन करा हुआ है तो यहाँ पर अपनी एनालिसिस को कंटिन्यू करते हैं। ओके, अगर मैं यहाँ पर अपनी एनालिसिस करता हूँ तो देखिए सबसे पहली चीज़ जो मुझे यहाँ पर दिख रही है that it created a double bottom. यहाँ पर आप देख रहे हैं it created a double bottom type of scenario. यहाँ देखिए इसने एक double bottom type of scenario create करा है अराउंड 165 रुपीज के आसपास। 165 रुपीज के आसपास मंथली टाइम फ्रेम पे डबल बॉटम है। सो आई थिंक ये देखिए ये एक फॉल आया, एक up move I and again it fault, again it moved up और ये नीचे आया। तो ये जो पहला एक रेजिस्टेंस हुआ करता था ब्रेकआउट देने के बाद दैट बिकम सपोर्ट और इस लेवल पे आ गया है, ठीक है। यहां पर हमें एक चीज पता चली, देखिए मैं क्लियर वे में समझा रहा हूं, अगर आप लोग बिगिनर हो तो आप लोगों को ये चीज समझनी जरूरी है। ओके, देखिए ये एक रेजिस्टेंस की लाइन है, बार बार स्टॉक आता है छू के नीचे आ जाता है, बार बार जाता है फिर छू के नीचे आ जाता है। इवेंचुअली एक दिन ऐसा आता है कि उसने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दिया। जब रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो हम लोग उसे सपोर्ट बोलते हैं कि अब वो रेजिस्टेंस वाली, ये वाली रेजिस्टेंस वाली लाइन अब एक सपोर्ट की लाइन बन चुकी है after giving a breakout. But actual में ऐसा नहीं होता। स्टॉक को सबसे पहले एक बार नीचे आने दीजिए, नीचे आने देने के बाद जो रेजिस्टेंस वाली लाइन थी उस पर आएगा, थोड़े टाइम रुकेगा और यहां से जब ऊपर जाएगा तो हम इस पॉइंट को बोलेंगे सपोर्ट। ओके, यहां पर हम लोग फिर रिवर्सल्स देखते हैं और ये स्टॉक और ऊपर जाता है। यहीं पर भी सेम हुआ, ये वाली लाइन एक रेजिस्टेंस की लाइन कर रही थी, मैं इसे रिमूव कर देता हूं। देखिए ये वाली लाइन एक रेजिस्टेंस का काम कर रही थी, ठीक है। इसके बाद हम लोगों ने क्या देखा, जब इसने इस रेजिस्टेंस, इसको मैं थोड़ा सा डार्क कर देता हूं आप लोगों के लिए, ये लाइन एक रेजिस्टेंस की लाइन थी, ब्रेकआउट दिया, रीटेस्ट करा, अब यहां से ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है तो अपने प्रीवियस हाइज को भी ये ब्रेक कर सकता है। ओके, आई होप आप लोग मेरा पॉइंट ऑफ व्यू समझ गए होंगे। यहाँ पर इसने एक double bottom type of scenario create करा है। डबल बॉटम का आपको पता है कि जो टॉप होता है वो हमारा टारगेट होता है। सो आई थिंक जो मेरा टॉप होगा वो होगा दिस लेवल। तो यानी कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि थ्री हंड्रेड रुपीज तक के टारगेट्स हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ओके, यहां पे देखिए स्टॉप लॉस जो है वो बहुत छोटा होगा, टारगेट आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा होंगे। यहां पे मैं बात कर रहा हूं एक स्विंग ट्रेडर की भी और मैं एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर की भी, ठीक है। लॉन्ग टर्म का आप लोगों को मतलब समझा दिया है, ठीक है। यहां पे जो 300 के मैं टारगेट्स एक्सपेक्ट कर रहा हूं ये एक महीना दो महीने के अंदर नहीं आ जाएंगे, इसे कम से कम पांच से सात महीने लग सकते हैं। यस गाइस, पांच सात महीने या उससे भी ऊपर लग सकते हैं कि ये स्टॉक बहुत धीरे चलता है।
ठीक है। बट हो सकता है कि शायद अब इसमें मोमेंटम आना स्टार्ट कर जाए, ठीक है, हम गेस कर सकते हैं, बट एक्चुअल में ऐसा हुआ नहीं है बहुत टाइम से, तो मैं अभी मान के नहीं चल रहा। तो थ्री हंड्रेड रुपीज तक का जो बंदा जो भी वेट करना चाह रहा है वो कर सकता है for a long term investing. मैं आप लोगों को इसका रिटर्न बता देता हूं कि इसका रिटर्न क्या है from current levels. Current level से इसका जो रिटर्न है 45% का रिटर्न है। अगर पांच महीने के अंदर आपको एक स्टॉक 45% का रिटर्न दे रहा है, सो इट्स वेल इनफ, बहुत ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पर आप एग्जिट करके इसी फंडिंग्स को आप कोई और स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो जो आपको पाँच से छः महीने के अंदर 45% का रिटर्न दे दे, ठीक है। यहाँ पर ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग की बात हो रही है। स्टॉप लॉस की अगर मैं बात करूं तो आई थिंक मैं स्टॉप लॉस जो पुट करना पसंद करूंगा वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूं। According to our Fibonacci retracement my stop loss should be around this, ठीक है। मेरा स्टॉप लॉस होगा अराउंड 16% का। ये मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स की बात कर रहा हूं। आई होप आप लोग मेरी बात समझ पा रहे होंगे। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स पे थर्टी फाइव रुपीज का आपका स्टॉप लॉस है एंड हंड्रेड रुपीज का आपका टारगेट है जो आप लोग लेकर चल सकते हो, ठीक है। ये मैंने आप लोगों को बता दिया गया है। अब पॉइंट आता है सर बाय कब करें। देखिए बाय करने के लिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए कोई भी लेवल राइट होता है। आप अभी भी बाय कर सकते हो, डिप मिले तो भी ऐड ऑन कर सकते हो और डिप मिले तो भी ऐड ऑन कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं सर स्विंग ट्रेडिंग के लिए क्या करना है, कि स्विंग ट्रेडिंग पे हम किस तरीके से काम करके चल सकते हैं। सो, उसके लिए मैं यूज करूंगा daily time frame. Daily time frame पे मैं आप लोगों को कुछ एनालिसिस करके दिखाने वाला हूं एंड इस एनालिसिस के बेसिस पे हम लोग अपना डिसीजन लेंगे। ओके, आई होप आप लोग समझ पाए होंगे यहां पर किस तरीके से ट्रेडिंग करनी है। सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने एक एनालिसिस पुट ऑन कर रहा हूं, आप इसे ध्यान से चेक करिएगा। ओके, ये देखिए सबसे पहले मैंने एक जोन क्रिएट करा है। ये जोन मैंने आप लोगों को मंथली टाइम फ्रेम पे ऑलरेडी सजेस्ट कर दिया गया था। क्या बताया था दैट ये जोन का इतना हिस्सा मैं आप लोगों के लिए और इजी कर देता हूं, ठीक है। मैं सबसे ज्यादा इजी आप लोगों के लिए बना रहा हूं कि आपकी अंडरस्टैंडिंग बिल्कुल भी चेंज ना हो। ओके, ये मैंने एक जोन क्रिएट कर दिया एंड इसके बाद मैं एक जोन और क्रिएट करूंगा आप लोगों के लिए, दैट इज दिस जोन. इसका जो कलर है मैं ग्रीनिश कर देता हूं। अब यहां पर आप लोग समझ पा रहे हैं जो ये ब्लू जोन है, ये जो ब्लू जोन है ये हमारे लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, ठीक है। एंड जो ये ग्रीन जोन है वो हमारे लिए सपोर्ट का काम कर रहा है। सो जब ये ब्लू जोन का ब्रेकआउट आया दैट बिकम ग्रीन जोन, यानी कि सिंपल वर्ड्स पे पुट करें, जब रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट आया after giving a retest and bounced from that level it become a support. Okay, so I think ये एनालिसिस आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। अभी एग्जैक्ट अपने सपोर्ट पे था एंड इधर से ये बाउंस करा है, I think it's a very good sign. और एक स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ बाउंस करा है, I think it's a good sign, ठीक है। इसके अलावा और एनालिसिस करते हैं। अगर मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूं फ्रॉम टॉप टू बॉटम, ठीक है, आप ये देख सकते हैं this is a top and मैं सारे हाइज को कनेक्ट करते हुए एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर रहा हूँ। ओके, सो इसके अलावा और कौन सी एनालिसिस कर सकते हैं? ओके, एक एनालिसिस और हम लोगों को देखने को मिल रही है, दैट इज दिस एनालिसिस। इसको मैं ब्लू कलर से कर देता हूं बिकॉज आप लोगों को क्लियर रहेगा, जो भी ब्लू जोन है वो रेजिस्टेंस है, ठीक है, एंड जो भी हमारे लिए वो है basically green, that is our support. Okay, ये आप लोगों के लिए इजी रहना चाहिए। देखिए आई होप आप लोगों को यहाँ पर क्लियर हो रहा होगा कि मैं किस तरीके से समझा रहा हूँ, ठीक है। हमारे लिए जो टॉप था ये सपोर्ट्स थे, सपोर्ट ब्रेक होने के बाद दैट बिकम रेजिस्टेंस और एक बार ये नीचे आ गया, ठीक है। एक ट्रेंड लाइन और क्रिएट करते हैं, that is this particular trend line. Okay, अब हमारे लिए एक सिंपल चीज रेडी होके आ चुकी है। अब यहां पर हम लोग अपना स्विंग ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे। स्विंग ट्रेडिंग की बात आती है तो आती है कि आठ परसेंट का रिटर्न अगर हम लोगों को मिल रहा है एक स्टॉक के अंदर विद इन अ वन मंथ और विद इन अ टू मंथ्स, आठ या दस बारह बारह परसेंट का रिटर्न अगर दो महीने के अंदर मिल रहा है, इट्स वेल इनफ, ठीक है। तो यहां पे अगर आप देखेंगे हमें ट्रेड किस तरीके से करना है, मैं यहाँ पर एक इंडिकेटर का और यूज करता हूं, एक टूल का यूज करता हूं जिसे मैं जनरली कहता हूं अब फिबो सॉरी अब वॉल्यूम प्रोफाइल इंडिकेटर। जब मैं वॉल्यूम प्रोफाइल इंडिकेटर इसका यूज करता हूं तो मुझे पता चलता है कि सबसे ज्यादा वॉल्यूम मतलब सबसे ज्यादा स्टॉक प्रेशर कहां पर ले रहा है, क्योंकि अगर वो प्रेशर से दूर जाने लगेगा तो वहां पर मोमेंटम ज्यादा तेज हो सकती है। आई होप आप मेरा पॉइंट समझ पा रहे होंगे, ठीक है। सो यहां पर ये रेड कलर की लाइन आप लोगों को विजिबल होगी, आई होप ये रेड कलर की लाइन आपको विजिबल होगी। तो ये रेड कलर की लाइन हमें बता रही है कि इस जोन के आसपास सबसे ज्यादा वॉल्यूम्स क्रिएट हुए हैं और यहां पर हम लोगों ने फिर ब्रेकआउट देखा तो एक शार्प ब्रेकआउट भी हम लोगों ने देखा है। I think it's a very good sign. यहां पर हम लोग एक बाइंग अपॉर्चुनिटी डेफिनेटली लेकर चल सकते हैं। अब सर बात आती है कि एग्जैक्ट करंट लेवल्स पे बाय करना है, नहीं, मैं आप लोगों के सामने दो लेवल्स प्रेजेंट करने वाला हूं। उन दो लेवल्स पे आप लोग अपनी स्विंग ट्रेडिंग वाली पोजीशन इनिशिएट करके चल सकते हैं, ठीक है। गाइस यहां पे अगर आपको ट्रेड लेना है, मैं स्ट्रिक्टली बोलूंगा ऑप्शंस पे ट्रेड मत लेना। ये स्टॉक बहुत धीरे धीरे काम करता है और खामखा आपके ऑप्शंस के प्रीमियम और ज्यादा डिके होंगे, ठीक है। तो ऑप्शंस पे यहां पर बिल्कुल भी काम मत करना। इसके अलावा हम बात करते हैं किस तरीके से यहां पर ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी लेनी है, ठीक है। Let's use one hour time frame for that. One hour का टाइम फ्रेम मैंने जब ओपन करा तो मैं यहां पर देख रहा हूं एक पैटर्न का भी ब्रेकआउट आया है। ये देख रहे हैं, ये मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है एंड यहां पर हम लोग देख रहे हैं कि एक पैटर्न का ब्रेकआउट आया है। Let me show you which pattern is this, आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। Okay, let me make it up for you. ये देखिए, इस पैटर्न को हम लोग जनरली बोलते हैं head and shoulder pattern. And ये देखिए इसने एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न दिया, exact it gave a breakout. Breakout देने के बाद आप ये लाइन देख रहे हैं, ये देख रहे हैं, ये गैप, इस गैप को इसने फिल करा है एग्जैक्ट, और क्लोजिंग एग्जैक्ट उसी लेवल पे है। जो ये गैप था, प्रीवियस गैप था, उस गैप को इसने फिल करा है एंड एग्जैक्ट उसी लेवल पे अब ये ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो सर अब हमें क्या इसके ब्रेकआउट पे बाय करना है क्या, और किस लेवल पे बाय कर सकते हैं? देखिए अभी इस टाइम पे ये दो सिनेरियो क्रिएट कर सकती है, ठीक है। सबसे पहला सिनेरियो कर सकती है कि यहाँ पर पहली बार ये आया तो एक रेजिस्टेंस लेके नीचे आएगा। आधे लोग समझेंगे अब ये स्टॉक दोबारा नीचे जाना स्टार्ट कर रहा है, बट ऐसा नहीं हो सकता। क्यों? मतलब ऐसा नहीं भी हो पाएगा। क्यों? क्योंकि शायद ये जो पहला इसके लिए रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, ये मल्टीपल रेजिस्टेंस थे, शायद यहां पर आके इसको एक बार रीटेस्ट कर सकता है, ठीक है। यहां पर मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं, ये वाली जो लाइन है ये मैं आप लोगों के सामने ब्लू कर देता हूं क्योंकि हमारी ब्लू की बात हुई थी। ये अभी रेजिस्टेंस था, अभी ब्रेकआउट दिया है, अभी सपोर्ट बना नहीं है। हो सकता है कि जो ये वाली लाइन रेजिस्टेंस है एक बार नीचे, अ, 210, 208 के आसपास आए, यहां से एक बार रीटेस्ट करके अगर ऊपर जाती है तो हमारे लिए बाइंग के अच्छे मौके हैं, ठीक है। तो आपको पहली चीज जो करनी है, पहली चीज करनी है, अगर ये कल नीचे आता है तो पेशेंसली वेट करो। अगर स्टॉक गिरते गिरते इस लेवल पे आ जाए, जैसे इस लेवल पे आए आपको क्या करना है, आपको देखना है कि अगर कोई भी एक रिवर्सल कैंडल हमें दिखती है, अगर हमें हैमर दिख जाए, हमें एक इंडिसाइसिव कैंडल के साथ एक ग्रीन कैंडल दिख जाए, तो हम लोग यहाँ पर अपनी बाय पोजीशन लेकर चल सकते हैं, ठीक है। दूसरा ऑप्शन क्या है, अगर ये इसका ब्रेकआउट दे देती है, इस लेवल का अगर ब्रेकआउट दे देती है, ब्रेकआउट देने के बाद ये मैंने एक ऊपर हाइस को कनेक्ट करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी थी, इस ट्रेंड लाइन दो रुपये ऊपर ही है, तो हो सकता है कि ऊपर जाने की कोशिश करे, दो रुपये ऊपर जाने के बाद फिर नीचे आ जाए और फिर ये यहाँ पर आके से रीटेस्ट करने की कोशिश करे। तो हमारे लिए करना क्या है, एक बाइंग तो लेवल यही बता दिया, इस लेवल पे ही बाय करना है। दूसरा क्या है, एक बार इस वाले येलो वाले रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेकआउट देने दीजिए, ब्रेकआउट देने के बाद अगर सस्टेन करता है तो हम लोग बाय के बारे में, मौके के बारे में सोचेंगे, ठीक है। अगर हम लोगों को मतलब बेसिकली मैं अगर आप लोगों को बताऊं, अराउंड 216 पे बाय कर सकते हो, 216 पे बाय कर सकते हो, अगर वहां पर पॉज करता है, होल्ड करता है, या फिर आप 208, 207 रुपए के आसपास बाय कर सकते हो अगर ये स्टॉक डिप करता है। ओके, सो मैं आप लोगों को और सिनेरियोस और अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूं थ्रू दिस पर्टिकुलर थिंग, ठीक है। क्या करना है मैं आप लोगों को इसके थ्रू समझा देता हूं। या तो आप वेट करिए स्टॉक नीचे आए एंड इसके बाद ऊपर जाए, ठीक है, या तो आप लोग देख सकते हैं कि स्टॉक को पहले इसके ऊपर जाने दीजिए, एक बार यहां पर आने दीजिए दोबारा इस ट्रेंड लाइन पे, और जब इस लेवल से ऊपर जाएगा, जब ये इस लेवल से ऊपर जाएगा तो हम लोग अपने बाय के बारे में, मौके के बारे में सोच सकते हैं, ठीक है। आई होप आप लोग मेरा पॉइंट ऑफ व्यू समझ गए होंगे। सर सारी बातें बता दी, टारगेट क्या होगा?
टारगेट जो होगा वो होगा प्रोबेबली ये वाला लेवल, ये देखें ना जो ये टॉप है, एग्जैक्ट ये टॉप हमारा टारगेट है। तो मैं मान के चलता हूँ कि इस लेवल से अगर मैं टारगेट्स एक्सपेक्ट करके चलूँ सो ऑलमोस्ट 12% तक के टारगेट्स आ रहे हैं। तो 12% तक के टारगेट्स आप लोग अचीव कर सकते हो in a with a swing trade, जो कि मुझे लगता है डेढ़ महीने के अंदर विद इन 45 डेज आपको बढ़िया रिजल्ट दे सकता है। Sir what should be our stop loss? I think आप अपना स्टॉप लॉस जो मेंटेन कर सकते हो वो कर सकते हो एट दिस लेवल, ठीक है, अराउंड पाँच percent and one is to three का, one is to two point five का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो लेकर अपनी पोजीशन को होल्ड करके चल सकते हो, ठीक है। तो आई होप मैंने आप लोगों को ये पूरा सेटअप अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया होगा कि किस तरीके से आपको काम करना है। एंड आरएसआई भी अभी करंटली 59 पे है। मेरे लिए जो बेस्ट बाइंग या बेस्ट अच्छा खासा इंडिकेटर आरएसआई होता है, जब मेरे लिए बाइंग करने के बढ़िया सेटअप होते हैं जब वो 60 या 62 के ऊपर होता है। तो आई थिंक अगर ब्रेकआउट आता है इस लाइन के ऊपर, रेजिस्टेंस लाइन के ऊपर, तो 62 के ऊपर भी चले जाएगा एंड हमारे लिए एक सेटअप अच्छा जनरेट हो सकता है, ठीक है। So guys thank you so much, आप लोगों ने इस वीडियो को एंड तक देखा एंड आप लोग मीम भी मैंने आप लोगों को जो बताया तो आपको हंसी तो आ गई होगी। सो आई होप इस स्टॉक पे आप अपना डिसीजन ले सकते हैं, whether you want to be a swing trader in this stock और a long term investor, it's your choice. But I think ये स्टॉक यहाँ से थोड़ा सा परफॉर्म अच्छा कर सकता है, ठीक है। So it's your decision, you want to trade in a derivative segment through future and option in this particular stock और वेदर ऑन अ कैश, आप कैश पे भी बाय कर सकते हो, but it's your decision. Thank you so much guys for watching this video. अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ शेयर कर सकते हो जो भी ITC का स्टॉक होल्ड करे हुए हैं या फिर जो भी इंटरेस्टेड है उनको भी ये वीडियो शेयर कर सकते हो। So guys bye bye, thank you so much for listening to me and happy trading.